लेट से मैं चाहता हूँ कि जो मेरा डिज़ाइन है वन फ्लोर का होना चाहिए, जिसके अंदर मैं चाहता हूँ चार बेडरूम देना और टू बाथरूम मेरे लिए काफ़ी है। उसके बाद जो मेरे क्लाइंट को बेडरूम का जो साइज़ है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर सोलह बाई ग्यारह का दिया हुआ है, मैं उसको चाहता हूँ पंद्रह बाई बीस का बनाना और मैं चेंज कर सकता हूँ डेफिनेटली इसके अंदर। और मैं चाहता हूँ कि लेट से दस बाई पंद्रह का और जो भी मुझे लगता है। और मैंने यहाँ पर बाथरूम का डिज़ाइन दिया है, बाथरूम का है, किचन का मैं अपना साइज़ दे सकता हूँ। उसके बाद मैं क्लिक करूँगा जनरेट डिज़ाइन के ऊपर। It will take some time और उसके बाद मुझे ये ऑटोमेटिकली फ्लोर प्लान डिज़ाइन करके दे देगा। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं तो एक नहीं है, उसके बाद दूसरा भी ऑप्शन है, तीसरा भी, जो भी मुझे लगता है मैं उसको ऐड भी कर सकता हूँ। और इतना ही नहीं, लेट से कि मुझे डिज़ाइन पसंद है और उसको मैं ऐड टू माई डिज़ाइन डालूंगा और डिज़ाइन करने के बाद मैं इसको विजुलाइज भी कर सकता हूँ। विजुलाइज का मतलब है कि मैं इसको एक्सटीरियर इंटीरियर्स के अंदर अपने रेंडर्स निकाल भी सकता हूँ। लेट से एक्सटीरियर पर क्लिक करेंगे और मैं चाहता हूँ कि मॉडर्न डिज़ाइनिंग में, और मैं चाहता हूँ मटेरियल कौन सा लगाएं हम लोग, लेट से स्टोन लगा देते हैं। और उसके बाद इन्वायरमेंट में भी कोस्टल इन्वायरमेंट ले लेते हैं और डे टाइम का मैं चाहिए, स्टैंडर्ड रेजोल्यूशन है, आपको अगर अच्छी क्वालिटी में चाहिए तो अपग्रेड करना पड़ेगा। और मैंने इसको जनरेट पर क्लिक कर दिया है और उसके बाद मुझे ऑटोमेटिकली रेंडर्स निकल के आ गए हैं। इतना ही नहीं, अगर मैं चाहता हूँ इंटीरियर्स पर काम करना तो लेट से कि होम ऑफिस या फिर हम लोग लेते हैं बेडरूम का, और सिंपल अगर मैं मिनिमलिस्टिक पे जाना चाहता हूँ और यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं कॉन्क्रीट डिज़ाइन और हम सब जनरेट करते हैं। तो यहाँ पर ऐसा कुछ डिज़ाइन आपके सामने आ गया है। सो क्वेश्चन सिंपल है कि अगर ये सारा का सारा काम एक कंप्यूटर कर सकता है, Artificial Intelligence कर सकती है, तो architecture की ज़रूरत क्या है इन फ्यूचर। आज की वीडियो में ये डिस्कस करने वाले हैं कि can artificial intelligence replace architecture in the future. देखिए, पहले समझ लेते हैं कि Artificial Intelligence होता क्या है। इसको अगर हम डेफिनेशन में जाएं तो उसका मतलब होता है it is a simulation of the human intelligence process by machine, specially computer system. Simple language में जो इंटेलिजेंस ह्यूमन शो करते हैं, अगर ऐसे इंटेलिजेंस कंप्यूटर शो करना स्टार्ट कर दे, हम उसको बोलेंगे Artificial Intelligence या फिर AI। तो क्या ये पहली बार ऐसा हुआ है इंडस्ट्री में कि कोई नई टेक्नोलॉजी आई है? क्या आज से पहले भी कोई टेक्नोलॉजी आ चुकी है? इसका जवाब है हाँ, उस आज से पहले भी बहुत इनोवेशन हुआ है, बहुत रेवोल्यूशन आया है, जहाँ पर पुरानी टेक्निक जो टेक्नोलॉजी हुआ करती थी उसको खत्म करके नई technology I. So it is not the first time when a new technology is taking place. अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर इससे पहले कौन कौन सी टेक्नोलॉजी आई है, तो अगर आप देखेंगे कि अपने पेरेंट्स से बात कीजिए, अगर आप वो बताएंगे नाइनटीन एटीज़ में जब कंप्यूटर इंट्रोड्यूस किए गए थे इंडिया में, तो यहाँ पर भी इंडिया में प्रोटेस्ट हुए। ये माना जाता था कि ये कंप्यूटर दस लोगों काम कर देगा तो जॉब खत्म हो जाएंगी। तो जब इंडिया के अंदर कंप्यूटर इंट्रोड्यूस किए जा रहे थे तो काफ़ी जगह लोगों ने इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया। तो आज प्रोटेस्ट होना, आज इसके बारे में बात करना, ये जायज़ है, कुछ गलत नहीं है। इवन कंप्यूटर के हम बात करें तो Architecture field भी ऐसा कभी नहीं रहा है। बिफोर नाइनटीन एटी जब ऑटो कैड इंट्रोड्यूस किया गया था, उससे पहले आपको इस तरह की ड्राइंग बनाई जाती थी। आपको एक डिज़ाइन की पाँच छः ड्राइंग बनानी है तो बहुत सारे आर्किटेक्ट मिलकर एक ड्राइंग पर काम करते थे। आपको सिर्फ सर्च करना है कि architecture बिफोर ऑटो कैड, तो you will get many different photos and videos. बात यह आती है कि अगर ऐसा आज से पहले होता हुआ आया है तो फिर आज इसमें ऐसा क्या है Artificial Intelligence में। देखिए, नॉर्मली जब भी रेवोल्यूशन होता है टेक्नोलॉजी के अंदर तो ये माना जाता था कि जो मैकेनिकल वर्क है, एक ऐसा काम जो रिपीटेटिव वर्क है, जो आपने एक सिस्टम बना दिया है उसमें आपको एक काम लगातार करना है, तो ऐसा काम इनोवेशन ख़त्म कर देगी, या फिर जो मशीन होती है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया उसके अंदर भी ये देखा गया। लेकिन ये माना जाता था कि कोई भी टेक्नोलॉजी इनोवेटिव जो वर्क है या फिर जो एक design वर्क है, आर्टिस्टिक वर्क है, उसको रिप्लेस नहीं कर पाएगी। लेकिन Artificial Intelligence ने इन जो जॉब्स हैं उन पर भी अटैक किया है। फॉर एग्जाम्पल, आपने देखा होगा कि आपको सिर्फ अपने डिस्क्राइब करनी है कैसे फोटोग्राफ चाहिए, कैसे पेंटिंग चाहिए, तो AI आपको ऑटोमेटिकली जनरेट करके दे देगा। इससे पहले क्या था, आप किसी आर्टिस्ट के पास जाएंगे, आर्टिस्ट पूछेगा आपसे, फिर वो पेंटिंग बना के देगा, काफ़ी टाइम लग जाता है। लेकिन आज ये सिर्फ एक दो मिनट का ही काम है। Artificial Intelligence architecture में ऑलरेडी आ चुका है। अगर हम बात करें, जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया, आपको टू डी ड्राइंग बना कर दिखाई, कितना आसान है बनाना, मुश्किल से एक या दो मिनट के अंदर आप बना सकते हैं, नहीं तो पूरा दिन लगेगा। थ्री डी मॉडल बनाना कई दिन का काम है, दो तीन मिनट के अंदर किया जा सकता है। रेंडरिंग की जा रही है, लास्ट आई होप उन्होंने लास्ट वीडियो देखी होगी, रेंडरिंग के सॉफ्टवेयर मैंने डिस्कस किया हुआ है। तो काफ़ी टाइम लगता है, हैवी कंप्यूटर चाहिए, लेकिन आज आप देखेंगे आपको सिर्फ एक छोटा सा इंटरनेट चाहिए और अपना आप बना कर दे देगा। वर्कफ्लोज बनाए जा सकते हैं, डाटा माइनिंग की जा सकती है। सोच कर देखिए, अगर किसी एक बिल्डर को पता हो कि जो आसपास के जो लोग हैं, जो उनके क्लाइंट्स हैं, उनका बिहेवियर क्या है, उस तरह का design बनाया जा सकता है, उनको अट्रैक्ट किया जा सकता है। तो आज architecture के अंदर Artificial Intelligence ऑलरेडी है। लेकिन अगर देखा जाए तो Artificial Intelligence can help architect design fast and more efficiently. आपने देखा है कि जल्दी काम हो गया, काफ़ी अच्छा काम हो सकता है। जहाँ पर मुझे पूरा दिन लगता था, आज मैं सिर्फ कमांड दे रहा हूँ और मेरे लिए design बनकर तैयार हो रहा है। जो मेरी buildings हैं काफ़ी ऑप्टिमाइज की जा सकती हैं, एफिशिएंटली बनाई जा सकते हैं, सिस्टमेटिकली बनाई जा सकती हैं। जो आपका वेदर है, जो यहाँ का क्लाइमेट है किसी पर्टिकुलर एरिया का, उसको देखकर अच्छा design किया जा सकता है, जो एक सिस्टम हमें से बेटर तरीके से बना सकता है, उसको यूटिलाइज कर सकता है। लेकिन अगर हम बात करें कि क्या Artificial Intelligence पूरा का पूरा ख़त्म कर देगा, नहीं, ऐसा नहीं है। So AI may not be able to replace the creativity and intuitions of a human architects. उसके पीछे रीज़न है कि देखिए, architect के अंदर सिर्फ ये कमांडें नहीं डालनी होती है, ये इनोवेटिव फील्ड है जिसके अंदर आपकी पर्सनल चॉइस हो सकती है, पर्सनल सेटिस्फेक्शन हो सकता है, पर्सनल टच होता है। अगर मान लीजिए इसको मैं एग्जांपल देना चाहूँ, अगर हमें कुछ इशू होता है हेल्थ रिलेटेड, तो देखा जाए तो हम लोग ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं, आपको एक Artificial Intelligence एक अच्छा ऑप्शन दे सकता है। लेकिन हमें कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो डॉक्टर को बतानी होती हैं कि आपको कैसा फील हो रहा है, आपका टेस्ट कैसा आ रहा है, आपको कहीं ना कहीं से सेटिस्फेक्शन चाहिए। तो उसके अंदर ये सब चीज़ें architecture के अंदर भी लागू होती है। जब एक प्रोजेक्ट बनाया जाता है उसमें कई सारे इमोशंस होते हैं, कई सारी डिटेल्स होती है जो एक कंप्यूटर नहीं समझ सकता है। तो अगर हम बात करें, इवन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की स्टडी की गई थी, उसमें यह बताया कि architect have a very low chances that zero point one point eight percent of the having technology and A I replace their job. तो जो लोग आपसे बात कर रहे हैं कि इन फ्यूचर ये ख़त्म हो जाएगा, तो उसके पीछे ये है कि इस पर स्टडी की जा चुकी है, इसके चांसेस बहुत कम है। ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता है, लेकिन बहुत ही कम चांसेस है in comparison of the other field. Architect की जॉब इंटैक्ट रहने वाली है। और अगर हम ये वाली बात भी करें कि अगर चलो ठीक है मान भी लेते हैं कि Artificial Intelligence architecture को इम्पैक्ट डालेगी, लेकिन ऐसा कौन सा फील्ड है जहाँ पर AI नहीं आ रही है? क्या आपको लगता है मेडिकल फील्ड नहीं है? क्या आपको लगता है construction का ऐसा फील्ड नहीं है? क्या आपको लगता है कि पेंटिंग है, आर्टिस्ट है, म्यूज़िक है, हर जगह पर काम कर रहा है। सो, देखिए मेरे हिसाब से आ, कि एक बहुत प्यारा सा कोट है कि A I won't replace you but people using A I will, कि आपको Artificial Intelligence रिप्लेस नहीं करेगी, क्योंकि अगर मैं कुछ बनाना चाहता हूँ तो उसके लिए एक आदमी चाहिए ना जिसको नॉलेज हो Artificial Intelligence के, जो काम निकलवाना जानता हो। तो लेकिन जिस आदमी को Artificial Intelligence आती है, अगर आपने उस स्किल को डेवलप नहीं किया तो कहीं ना कहीं आपको ड्रॉबैक फेस करना पड़ सकता है। तो Artificial Intelligence will not replace you, लेकिन जो Artificial Intelligence को जानता है वो कहीं ना कहीं आपको रिप्लेस कर देगा। सो, आज के केस के अंदर क्या किया जा सकता है कि जो नए टूल्स आ रहे हैं इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाई जा सकती है कि कौन कौन से टूल्स हैं जो architecture के अंदर इनोवेशन लेकर आ रहे हैं। आ, उन स्किल को सीखिए, अपने आप को अपग्रेड करने की कोशिश कीजिए और ये बिल्कुल भी दिमाग से निकाल दीजिए कि Artificial Intelligence आ जाएगा तो architecture जॉब खत्म हो जाएगी, ऐसा कभी नहीं होता है। हाँ, आपको एक डर जायज़ है, थोड़ा डर लगना भी ज़रूरी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पूरा प्रोफेशन खत्म हो जाए। ये कहीं ना कहीं architecture फील्ड को सप्लीमेंट करने वाला है, उसकी हेल्प करने वाला है। जो टाइम पहले ज़्यादा लगता था आज वो कम लगेगा, कुछ नए तरीके आने वाले हैं, लेकिन कहीं ना कहीं architecture की डिमांड इन फ्यूचर ऐसे की बनी रहेगी, बशर्ते आपने इसके साथ अपने जो अपग्रेड है, अपने जो अपने स्किल्स है उनको अपग्रेड किया हो, अपने आप को एनहेंसमेंट किया हो। इसी के साथ साथ आप अगर architecture की तैयारी करना चाहते हैं तो कोर्सेज लॉन्च किए जा चुके हैं, आप सेल्फ गाइड बुक अपने प्रिपेयर भी कर सकते हैं, वर्क बुक से भी ले सकते हैं मॉक टेस्ट के लिए। तो काफ़ी कुछ मटेरियल आपके पास, अगर आप जानकारी चाहते हैं तो आपको नंबर दिया गया है, इस नंबर कॉन्टैक्ट कीजिए, आपको प्रॉपर गाइडेंस दी जाएगी। So thank you for your time, I hope थोड़ा क्लियर हुआ होगा, और वीडियो कैसी लगी इसको जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। आपकी कमेंट्स का मैं काफ़ी वेट कर रहा हूँ। Thank you.